तो गाइज आज हम बात करेंगे वन पंच मैन के कुछ थ्योरीज के बारे में। हाँ गाइज, ये सिर्फ और सिर्फ थ्योरीज है, फ्यूचर में ये हो भी सकता है एंड नहीं भी हो सकता है, नहीं तो तुम लोग बाद में मेरे कमेंट सेक्शन में आके मुझको पेल के चले जाओगे, तो इसको थ्योरी के हिसाब से ही ले लो, ठीक है। तो ये वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, तो देखो गाइज, इस हफ्ते को आना था वन पंच मैन की लेटेस्ट चैप्टर, जो कि नहीं आया। मुराता सेंसेई ने उसको नेक्स्ट वीक लाने के लिए डिसाइड किया है। कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या डालूं मैं मैं तो स्केड्यूल बना के रखा था कि मैं इस हफ्ते वन पंच मैन के लेटेस्ट चैप्टर कवर करूंगा, बट वो चैप्टर ही नहीं आया। सो that's why मुझे ये थ्योरी वीडियो बनाना पड़ रहा है जबरदस्ती। So without wasting any more time, let's go for the video. तो फर्स्ट जो थ्योरी है वो है गाइस एम्प्टी वॉइड के बारे में। हाँ गाइस, नेक्स्ट चैप्टर में हमें जो एम्प्टी वॉइड वर्सेस saitama देखने को मिलेगा उसके बारे में। तो इस बंदे का नाम क्या है? Empty void. And इसके पास पावर क्या क्या है? डायमेंशन स्लैश, गेंजुत्सु एंड साथ ही साथ इसका स्पीड फ्लैशी फ्लैश से भी ज्यादा है। एंड सबसे इम्पोर्टेंट, यह किसी का भी पावर निचोड़ सकता है, एब्जॉर्ब कर सकता है, जो कि इसका नाम पे भी जाता है एम्प्टी वॉइड। मतलब ये लिमिटलेस पावर एब्जॉर्ब कर सकता है, इसका कोई अंत नहीं है। तो हम पहले चैप्टर में क्या दिखा था कि ये कॉस्मिक गारो की सारे के सारे कॉस्मिक पावर को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर लेता है। एंड हो सकता है जो कि Saitama वर्सेस एम्प्टी वॉइड का बैटल होगा उसमें हमें दिख सकता है एम्प्टी वॉइड saitama के सारे के सारे पावर को एब्जॉर्ब करने की कोशिश करेगा, बट saitama के पास है इन्फिनाइट पावर, जिस वजह से वो एब्जॉर्ब करता ही जाएगा, बट ये कभी भी saitama का फुल पावर को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। एंड ये चीज देख के ये भी शॉक्ड हो जाएगी कि भाई मैं इतने देर से इसको निचोड़ रहा हूँ फिर भी इसका पावर खत्म ही नहीं होता। एंड कुछ ऐसा ही हमें देखने को मिल सकता है अगले चैप्टर में, मतलब Saitama वर्सेस एम्प्टी वॉइड के फाइट में। तो ये थ्योरी तुमको कैसा लगा बताओ, एंड ये अगर हुआ तो क्या होगा। एंड नेक्स्ट थ्योरी है गाइस saitama और जेनोस की और एक राउंड। तो पहले हमने राउंड वन में देखा था saitama जीता था, एंड राउंड टू में हमने देखा था जेनोस saitama के उस टक्कर का पहुंच गया था, एंड मतलब उस लेवल का पहुंच गया था जो कि एक पंच के वेब से माउंटेन को डिस्ट्रॉय कर सकता है। एंड अब होगा राउंड थ्री, एंड ये कोई सिंपल सा राउंड नहीं होगा पहले वाले जैसे, ये होने वाला है बहुत ही ज्यादा डेडली और ब्लड लास्टेड, क्योंकि इस बार जेनोस को मिल जाएगा गॉड का पावर। हाँ गाइस, फाइनली गॉड जेनोस को अपना पावर ग्रांट करेगा एंड जेनोस बन जाएगा गॉड जेनोस, या फिर कह सकते हो कॉस्मिक जेनोस। एंड तुम्हें तो पता ही है saitama और जेनोस का बॉन्ड कैसा है। saitama जेनोस को अपना एक स्टूडेंट मानता है, एंड जब जेनोस एक इविल बन जाएगा तो saitama भी कुछ नहीं कर सकता। एंड ये जो फाइट होने वाला है ये बहुत ही ज्यादा इमोशन से भरा हुआ होगा, क्योंकि saitama को अपने स्टूडेंट के साथ फाइट करना पड़ रहा है। सीरीज के पहले से ही वो अब एक साथ रहते थे, बट उसको फाइट करना पड़ रहा है अपने स्टूडेंट से, एंड ये बहुत ही ज्यादा इमोशनल हो जाएगा। एंड हो सकता है जेनोस को मारना भी पड़े उधर। एंड तुम समझ ही रहे हो कि saitama अपने खुद के हाथों से अपने स्टूडेंट जेनोस को मार दिया, तो इससे सैड और क्या हो सकता है। हाँ, फिर वो टाइम ट्रैवल करके फिर से जेनोस को मतलब रिक्रिएट कर सकता है पहले जैसा, अगर ये हुआ तो लिटरली बहुत ही खतरनाक होने वाला है। नेक्स्ट थ्योरी नंबर थ्री जो कि है इविल Saitama. तो हम लोगों को पता है ज्यादातर एनिमे के जो मेन कैरेक्टर होते हैं उन लोगों का एक इविल वर्जन भी रहता है, जैसे कि गोकू का ब्लैक गोकू। नारुतो जब सेज मोड प्रैक्टिस कर रहा था उस दौरान एक एपिसोड में वो अपने एक इविल वर्जन से मिलता है एंड उससे फाइट भी करता है। क्या होगा अगर Saitama का भी एक इविल वर्जन निकल आए? तो हम लोग को ये पता है कि Opm चैप्टर एक सौ सरसठ के बाद मल्टीवर्स घुस गया है, मतलब Saitama वर्सेस cosmic garou का जो फाइट हुआ था उसके बाद से मल्टीवर्स घुस गया है Opm में। हाँ गाइस, Saitama टाइम ट्रेवल करके फिर से जेनोस को जिंदा कराए, मतलब सबको जिंदा कराए इस बंदे ने। एंड बाद में Saitama अपने प्रेजेंट टाइमलाइन के Saitama के साथ मर्ज हो जाता है। तो क्या होगा, एक ऐसा टाइमलाइन जिधर Saitama हीरो फॉर फन नहीं है बल्कि विलेन फॉर फन है। एंड इसके बारे में एक फैन मांगा भी है, एंड अगर तुम चाहते हो कि उस मांगा को मैं एक्सप्लेन करूँ तो कमेंट में लिख दो। थ्योरी नंबर फोर, तो बेसिकली ये कोई थ्योरी नहीं है, ये एक फैक्ट है जो कि है वन पंच मैन के वर्ल्ड कोई नॉर्मल वर्ल्ड नहीं है। इस पैनल में तुम साफ साफ देख सकते हो कि इस वर्ल्ड के अंदर एक सिटी एक कंटिनेंट के बराबर है। ये देखो, A city, B city, C city, and इस अर्थ के पास एक नहीं बल्कि चार चार मून है। और मून में कौन रहता है? गॉड। तो इसका मतलब क्या चार गॉड है। एंड इधर ही आता है नेक्स्ट थ्योरी जो कि है Saitama टेरा टू वाला थ्योरी। तो Saitama टेरा टू में हमें क्या देखने को मिला, कुछ गॉड्स रहता है एंड वो सब गॉड्स का एक सुप्रीम गॉड रहता है जो कि है सबसे खतरनाक गॉड। एंड ठीक वैसा ही कंसेप्ट इधर भी हो सकता है। यह भी हो सकता है कि जो Saitama को जो पावर मिला है वो डायरेक्ट सुप्रीम गॉड से मिला है एंड बाकी को यानी कि गारो, होमलेस एम्परर, इन लोगों को कोई नॉर्मल गॉड से मिला हो, जिस वजह से Saitama इतना पावरफुल है एंड ये लोग इतना मेहनत कर रहे फिर भी Saitama के टेन परसेंट पावर के भी आसपास नहीं है। नहीं तो सोच के देखो ना यार, Saitama ही क्यों अपने लिमिटर को रिमूव कर पाया है, बाकी लोग क्यों नहीं कर पाए? Saitama तो सिर्फ hundred setup hundred pushup करा है, बट गारो ने तो लगभग थाउजेंड के आसपास कर दिया ये सब कुछ, फिर भी वो अपने लिमिटर को रिमूव क्यों नहीं कर पाया? तो ये भी हो सकता है कि Saitama को डायरेक्ट सुप्रीम गॉड से पावर मिला हो। तो ये बस मेरा थ्योरी है, इसको सीरियसली मत लो, ठीक है। थ्योरी नंबर फाइव, Saitama ही गॉड है एंड गॉड ही Saitama है। हमने जो गॉड को देखा वही Saitama है जो कि है फ्यूचर का, मतलब Saitama फ्यूचर में जाके गॉड बन जाएगा, क्योंकि दोनों ही टकले। मजाक कर रहा हूँ बट सोच के देखो ना यार, Saitama ग्रो करते करते इतना पावरफुल बन जाता है कि ये गॉड ही बन जाता है। फिजिक्स का लॉ तो काम ही नहीं करता उसके ऊपर। एंड वो अब मतलब यूनिवर्स का बैलेंस ठीक रखने के लिए मॉन्स्टर्स को भेज रहा है इंसानों को मारने के लिए। थ्योरी नंबर सिक्स जो कि होने वाला है Saitama versus God, and इस बैटल में Saitama गॉड से हारने वाला है। हाँ गाइस, गॉड Saitama को मारने वाला है। तो इस सीरीज का नाम क्या है? One punch man. हमें इधर एक ऐसा कैरेक्टर देखने को मिलता है जो कि बहुत ही पावरफुल है एंड ये कभी भी हारा नहीं है किसी से। एनिमे में कैसा होता है कि पहले जो मेन कैरेक्टर होता है वो पहले बहुत ही ज़्यादा वीक होता है एंड बाद में ग्रो करते करते इतना ज़्यादा ग्रो कर जाता है कि वो सबसे स्ट्रांग बन जाता है। बट वन पंच मैन के केस में एकदम उल्टा है, मेन कैरेक्टर पहले से ही अपने टॉप फॉर्म में है एंड ये कभी भी नहीं हारा है किसी से, सबको एक पंच में मार देता है, जिस वजह से वो अपने लाइफ से बोर हो चुका है। But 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 finally Saitama को एक ऐसा ओपोनेंट मिलेगा जो कि Saitama को अपने हंड्रेड परसेंट पावर यूज करने में मजबूर करेगा, जो कि है गॉड। एंड उधर गॉड भी अपना हंड्रेड परसेंट देगा, बट ये लड़ाई बहुत ही लंबी होने वाला है एंड Saitama का भी बहुत ही बुरा हाल होने वाला है। अब जिस Saitama को हम लोग देख रहे हैं वो Saitama उस टाइम नहीं रहेगा। उस टाइम हमें एकदम अलग Saitama दिखेगा, उसके पूरा बॉडी खून से भरा हुआ पड़ेगा अपने ही ब्लड से। एंड फाइनली Saitama अपना पूरा कोशिश करेगा, फिर भी गॉड को हरा नहीं पाएगा। एंड then Saitama को समझ में आएगा कि हारना कैसा होता है एंड उधर हारने से Saitama सैड नहीं होगा बल्कि हैप्पी होगा। एंड इधर ही इस सीरीज का दी एंड हो जाएगा। तो ये रहा कुछ थ्योरीज जो कि फ्यूचर में हो भी सकता है। एंड हाँ, इसको सीरियसली मत लो क्योंकि ये मेरा खुद का बनाया हुआ थ्योरीज है एंड कुछ यूट्यूब और गूगल से हेल्प से भी बनाया हूँ। तो बस यही था आज के वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। तो मिलते हैं और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।